आप सब का यहाँ दिल से बहुत-बहुत स्वागत नमस्कात मुकुल वासनिक जी कहाँ आप आपने आपने आज इस छोटे से मैदान में इतने सारे बबर शेर और शेरनिया कैसे कटा कर दिये और देखिए एक साथ प्यार से खड़े हैं यह हमारा कॉंग्रेस का कार्य करता किसी से नहीं डरता एक इंच पीछे नहीं हटता और देश के लिए अपनी जान देने के लिए तियार रहता है अच्छा मुझे कहा मुझे कहा पार्लेमंट में कल कहा राहूल जी सुनिये सुनिये पार्लेमंट में कल कहा बीजे पी को लोगों ने आपने भाशन दिया भाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते हैं सही बात बोलने के लिए माफी बोलूं माफी मंगूं भाईया और भेनों मेरा नाम राहूल सवार कर नई है मेरा नाम राहूल जादी है मेरा नाम मेरा नाम और ना कोई कंग्रेस होले माफी मंगेगा माफी नरेंद्र मोदी को मननी है नरेंद्र मोदी को देश से माफी माँगनी है और उनके जो असिस्टन्ट है अमिद्जा उनको देश से माफी माँगनी है क्यों माँगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश कि शक्ति इस देश की आत्मा इस देश की शक्ति इसकी अर्द विवस्ता थी अर्द विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी और देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश अलग-अलग धर्मों का देश अलग-अलग जातियों का देश अलग-अलग विचारधारों का देश मिलकर एक साथ 9% GDP पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन दूसरी तरफ हिंदुस्तार चिंडिया बोलते थे चिंडिया चाइना और इंडिया दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और ये देखिए ये प्याज पकड़े हुए आज ये प्याज पकड़े हुए आज 200 रुपए 200 रुपए हिंदुस्तान की अर्दलबस्ता नरेंद्र मोदी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खतम कर दी आपको याद होगा आद बज़े रात को तीवी पर आए भाई और बैनो 500 रुपए का नोट 1000 रुपए का नोट मैं रद करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान की अर्दलबस्ता को नरेंद्र मोदी ने ऐसी चोट मारी कि आज तक जो नुकसान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा आपसे जूट कहा कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है काले धन को खतम करना है ब्रश्टा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माता है बेहनों के घरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाकों करोड रुपए अदानी और अनिल अम्बानी के हवाले किये उसके बाद गपर सिंग टैक्स मनमान सिंग जी ने कहा चितामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पुरे देश ने प्यार से खुन पसीने से अर्थ्यवस्ता खड़ी की एन नश्ट हो जाएगी नरेंदमोदी कहतें नहीं मैं तो बारा बचे रात को गबबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या ना परसेंट जीडीपी ग्रोथ रेट होती थी आज चार परसेंट पे पहुँच गए है और वो भी उन्होंने जीडीपी नापने का तरीका बदला जीडीपी नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से GDP ना पो तो आज धाई परसेंट GDP ग्रोफ रेट है हिंदुस्तान का बाई और बेनों हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाहते हैं और चाहते थे किया वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया और अपने आपको प्रधान मंत्री देश वक्त कहते हैं पूरा का पूरा पैसा कि दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है कि सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमांदार उद्योग पती है और मैं इस बात को मानता हूं कि अगर किसान ने इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योग पती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने, मैं एक नाम लेता हूँ, एक नाम लेता हूँ, पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने अदानी को पच्चास कॉंट्राइक दिये, एक लाग करोर रुपे से जादा, देश के एरपोर्ट पकड़ा दिये, देश के पो बिना contract ने दे दिया, क्यों? क्यों दिया? इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप चोरी नहीं कहेंगे, इसको आप रश्टाचार नहीं कहेंगे, तो क्या कहेंगे इसको? एक लाग चालिस हजार करोर रुपए कुछ ही दिन पहले 15-20 लोगों का कर्जा माप किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिबाल करने के लिए 50% रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का साथ हजार करोर रुपए माप कर देंगे अर्द्विवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास, किसानों के पास, मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान की अर्द्विवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ कले चश्में जैसे आपके हैं को कि अप खरीदेधे कई बैसे हो ग्र 빠ई पांफूता है है मोबाल फोन क्यांक्त इंख धर करिटेख्व सब्सक्राइवां अब फैक्ट्रियों ये चीजें बनाती हैं कि कि उध्ष कि अध्यूद पूह्नमाल ग्रीटेख्व सिस्क्म है पैसा पहले गरीब लोगों कि ये जेब में डालो किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा किसान मज़ूर चोटे दुकानदार EB चीज़े खरीदेंगे चीज़े खरीदेंगे डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंद्र मोधी ने आप सब के जेब में से पैसा छीन के निकाल दिया भगेल जी ने कहा 36 गड़ में 2500 रुपए दान के मिलते हैं मद्यब्रदेश राजस्तान चत्तिज़गर करनाटा पंजाब इन प्रदेशों में हमने कर्जा माफ क्यों किया इन प्रदेशों में हम सही MSP क्यों देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना हिंदुस्तान के किसान के बिना अर्द वेबस्ता आगे जाही नहीं सकती मन रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते है हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंद मोदी ने पूरा पैसा खीट के अपने दो तीन चार मित्रों को दे दिया और हिंदुस्तान की अर्ध व्यवस्ता को नश्ट कर दिया मगर वो वहाँ नहीं रुके वो वहाँ नहीं रुके बाटने का काम करते है आपने पूरे देश ने नरेंडर मोधी को चुना क्यों चुना? हिंदुस्तान को मद्बूत करने के लिए चुना और द्वेवस्ता को मद्बूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगार देने के लिए चुना वो काम नरेंडर मोधी ने नहीं किया 4% पे GDP पहुँच गई 45 साल से सबसे ज़ादा बेरोदगारी आज बिन भर किसारा आतमतिया करने है मैंने पार्लिमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ हिंदुस्तान में नरेंद्र मोधी की सरकार है कितने किसानों ने करजा कितने किसानों ने आतमतिया की सरकार जवाब देती हमें मालूम नहीं पार्लिमेंट में सवाल का जवाब देती हमें मालूम ही नहीं पर देशों से जाके पूछिया हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हड़ी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्मानी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालूम है पूरा देश जानता है यहां हालत क्या है और फिर यह बाटने का काम शुरू करते हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से जम्मू कश्मीर में नौर्थ एस्ट में अरुना चल जाएए देखिए नरें रमोदी ने क्या काम किया है जला दिया है उन प्रदेशों को आग लगा दिया है साहम में बाटने का काम करते हैं देश को कमजोर करने का काम करते हैं और आप लोग जो सब यहां हाए हो और जो करोड़ों लोग इस प्रोग्राम को टीवी पे देख रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूँ आप इस देश को बागते नहीं हो आप इस देश को अपने खून पसीने से अपने दिल से ख़़ा करते हो रोज छोटे दुकांदार, किसान, मजदूर, बेरोजगार युवा ये सब लोग मिलकर इस देश को ख़़ा करते हैं ये आपका खून है, ये आपका पसीना है और आपके देश को कमजोर किया जा रहा है हमारे देश को कमजोर किया जा रहा है बाटा जा रहा है और आपके अर्द्वेवस्ता को नश्ट किया जा रहा है और कारण यही है कि नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक बात को देखते हैं एक बात के बारे में सोचते हैं एक चीज के बारे में सोचते हैं कि उनके हाथ में सत्ता है हाँ या ना सत्ता के लिए हमारे प्रधान मंत्री कुछ भी कर देंगे सत्ता के लिए अर्जविवस्ता को नश्ट कर देंगे, हिंदुस्तान में सब युवाओं को बेरोजगार कर देंगे, मार्केटिंग होनी चाहिए नरेंद्र मोधी की, टीवी पे आने चाहिए, रोज, भाईया एक बाद बताओ, टीवी पे नरेंद्र मोधी रोज दिखाई देते, दिखते हैं न, कितने घंटे दिखते हैं? दिन बर दिखते हैं न, भाईया ये जो टीवी पे 30 सेकंड का जो एडवर्टिस्मेंट आता है, वो कितने का आता है? लाकों रुपय का आता है न, तो ये नरेंद्र मोधी जो दिन बर टीवी पे दिखाई देते हैं, और हिंदुस्तान के बाकी नेता कोई नहीं दिखता, मनमौन सिंग जी को आप टीवी पे देखते हो, नही का पैसा, वो लोग दे रहे हैं, जिनको नरेंद्र मोधी आपका पैसा चीन कर दे रहे हैं, ये सचाई देश की, और मैं मीडिया वालों से कहना चाहता हूँ, देखो, आप पर बहुत बड़ी जिम्यदारी पढ़ती है, हमारी सरकार थी, आप हमारी सरकार पर आकरमन करते थे, और आपने सही किया, मैं स्टेज से कह रहा हूँ, कि आपने अपना काम किया, मगर आज वो अपना काम भूल गए हो, आज अपना काम भूल गए हो, मगर आप भी देशवासी हो, आप भी इस देश के हो, और मैं हिंदुस्तान के सब इं institution में जो लोग बैठे हैं चाहे हो हमारे कोड्स में बैठे हो चाहे वो मीडिया में बैठे हो चाहे वो सरकारी आफिसेज में बैठे हो चाहे वो ब्यूरोक्राइट्स हो आप ये बात याद रखिए जिम्हदारी आपकी भी है जब आपको दबाया जाता है कुछला जाता है ध हिंदुस्तान की आत्मा पर आक्रमंड हो रहा है तो मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि बहुत समय हो गया इस देश को डराया जा रहा है दबाया जा रहा है अब कॉंग्रेस वाला तो कभी डरता नहीं है कॉंग्रेस वाला बबर शेर होता है नहीं डरता किसी से मगर मैं उन लोगों से कह रहा हूं जो सरकारी आफिसेस में बैटे हैं जो मीडिया में बैटे हैं मैं उन लोगों से कह रहा हूं डरो मत आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है मिलकर हिंदुस्तान के लिए हमें लड़ना है और जो आज डर है डर का महौल है नफरत का महौल है इस महौल को हिंदुस्तान की जनता कॉंग्रेस पार्टी हम सब मिलके मिटा डालेंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहन